नमस्कार दोस्तों आपका अपना चैनल आकास एटीपी में हार दिर स्वागत करता हूं और आधा मारे हिस्टोरिक टाइटल है वैल्यू ओफ ट्रेस्ट विश्वास का मुल्य है तो लोग एगो एपार्टीज वोज लेविंग इन दा होलो ओफ ए ट्री इन ए फोरेस्ट फोर ए लॉंग टाइम पार्टीज यानि तीतर होलो यानि खोकला ट्री इन पेड फोरेस्ट यानि जंगल बहुत समय पहले एक जंगल में पेड के खोकले में एक तीतर काफी समय से रह रहा था वन डे एक दिन इट हैड बीकम सकेज इन तरेट पॉरेस्ट उफ दा फोरेस्ट इन जंगल पहले जंगल पहले से नि जंगल इन एक возь उनग डिकाघ्र आस करस इन यानि बोजन और जंगल के उस जगह में बोजन की बोजन ऐपर्याप्त था इसलिए वहें बोजन की तलास करने के लिए उसे दूसरे इस्तान पर जाना पड़ा फांड यानि पाना फिल्ड यानि खेत राइफ यानि पका हुआ राइस मिन्स चांवल डिस्टैंज यानि दूरी और रूसे कुछ दूरी पर एक पके हुए चांवल का खेत मिला ही इस्टे देर फोर एनि वीक्स वीक्स यानि हपते और वहां कुछ हपते वहें रुका एंड डिड नोट रिटर्न बैक और वहें वापस नहीं आया सून ही बिकैम हेल्थी बाई एटिंग राइस ग्रेंज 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 नी चामल और वहें चामल के दाने खाकर वहें बहुत सवस्त हो गया है हेल्दी नी सवस्त मिन्वाइल एर रैबिट स्टाटेड लिविंग इन दा पार्टी ओफ नेस्ट फाइंडिंग इन इमेटी मिन्वाइल यानि इस दोरान इस दोरान तीतर के खाली गोशले को देखकर खरगोश वहां रहने लगा आप्टर सम्टाइम कुछ समय बाद देयर पार्टी रिटर्ण एंड फाउंड दा रैबिट इन दिस नेस्ट और वहें कुछ समय बाद वापस आया आया तो उसने अपने घर में अपने गोशले में किसको देखा खरगोश को देखा हूँ आर यूँ आप कौन हो वोट आर यूँ डूइंग इन माई हाउस और तुम मेरे घर में क्या कर रहे हो दा पार्टेज आक्स एंगली एंगली ने गुस्टे से और तेतर ने उसे गुस्टे से पूछा इट इस माइन एंड हैव बिन फोर मैनी डे शैड दा रैबिट यह मेरा है मैं यहां कई दिनों से रहे रहा हूँ किसने कहा यह खरगोश ने कहा दे इस्टार्टेड कावर्लिंग विथ इस अदर्स कावर्लिंग यानि जगडा करना और वह एक दूसरे एक दूसरे से जगडा करने लग गए एक लास्ट डे डिसाइड टूसरे यह प्रोब्लम बाई समवन सोलनि हल करना इस डिस्टार्ट में तैक क्या और आखिर में उन्होंने किसी के दूआरा अपना शमश्य का समाधान समाधान करने का निन्ने लिया किसी और से समाधान करवाने के लिए एक जंगल में उन्हें उन्हें बिल्ली चुपचाप देख रही थी और उसकी आँख उन पर थी यानि उन पर वो एंड वोज वेटिंग फोर एनी ऑपर्चुनिटी फोर किल देम बोथ ऑपर्चुनिटी नि आउसर और उन दोनों को मारने का इंतिजार कर रही थी विट एन एम टो फुल्फिल हीज विश दान कैट वोल्न्टेज वोल्न्टेज एम यानि उद्देशे विश यानि इच्छा वोल्न्टेज यानि शव इच्छा और उनकी पूरी इच्छा करने के लिए बिल्ली ने शविचता शे कहा हे फ्लोक्स हे दोस्तो वोट इस प्रोबलम तुमारी क्या शुमश्य है सैल आई बी ओफ सम हैल्प हेयर मैं क्या तुमारी साइटा कर सकती हूँ ओल्थो बोज दा पार्टिज एंड दा रैबिट नू दा कैट टू बी एंड मी नियानि दुस्मन और हाला ओल्थ मिन्स हाला की हाला की वह हैं तीतर और खरगोस जानते थे कि ये बिल्ली हमारी दुस्मन है इन दे यार मिस एंडरस्टेंडिंग दे अप्रोजड दा कैट मिस एंडरस्टेंडिंग यानि गलत फहमी से वे बिल्ली के पास पहुंचे गलत फहमी से वे बिल्ली के पास पहुंचे as they near the cat और जैसे ही बिली उनके پास पहुंची the cat was ready to pounce on them पौंस मिने zhapakna जपakna जपakna और जैसे बिली उनके पास पहुंची वह है बिली उनको जपakने लिए तैयार थी विथे गलाओ गलाओन यानी गरजने बादल गरजने के आवाद नहीं हाती ऐसी गुर राते हुए दा कैट स्टार्टेट टू अटेग दा रैबिट एंड दा पार्टी और घुर राते हुए बिल्ली ने खरगोस और तीतर पर हमला किया बोस दा फ्रेंड रन इन डिफ्रेंड डिस्ट्रेंज टू सेव देयर लिव और वे दोनों अपनी जान बचाने के लिए अलग लग रास्ते में भागे बट बट इस सार पोस और तीत विल्ल किल बोथ दा पार्टी और रैबिट शैप यानि तीर या गती से पोस यानि पंजे दात लेकिन उसके नकिले पंजे और दात उन दोनों को मार डालेंगे तो इसका मोरल देखते हैं ट्रस्ट नोट अन्स्ट्रेबल यानि कि एविस विसनिया परबरोसा मत करो यानि किसी परबरोसा मत करो कैसी लगी स्टोरी अगर थोड़ी पी पसंद आए तो लाइक, सेर और सब्सक्राइब करें आपका दिन सुब हो थेंक यू हुआ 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 तो इसके खानिए यूआ रे तो यूआ हुआ हुआ है